आप सभी ने KVS का नाम तो सुना ही होगा। हर किसी का सपना होता है KV में पढ़ने का या पढ़ाने का। KV में पढ़ना और पढ़ाना दोनों ही बेस्ट है, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट स्कूल है। अगर आप KV में teacher बनना चाहते हैं तो आपको बहुत मेहनत करनी होगी। अगर आप कड़ी मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो आप बिल्कुल KV में teacher बनने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि KV में teacher बनने की क्या प्रोसेस है, क्या qualification है, एंट्रेंस एग्जाम कब होता है, एग्जाम पैटर्न क्या है और सैलरी क्या है, ये सब हम आज के वीडियो में जानने वाले हैं। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि अभी तो गवर्नमेंट वैकेंसी निकली नहीं है क्योंकि कोरोना के चलते सब क्लोज्ड है, फिर ये वीडियो क्यों बता रहे हैं, तो कोरोना का सॉल्यूशन आज नहीं तो कल हो ही जाएगा। ऐसे में अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं है तो क्या आप एग्जाम दे पाएंगे? और अगर एग्ज़ाम दे भी दें तो क्या आपका सिलेक्शन हो जाएगा? जब तक आपकी तैयारी ही नहीं है तो आप एग्ज़ाम कैसे क्वालिफाई कर सकते? तो आप कम से कम अपनी एग्ज़ाम की तैयारी पूरी रखें। जिन लोगों को नहीं पता कि KVS में teacher कैसे बनते हैं तो उसकी पूरी प्रोसेस आज हम जानने वाले हैं। KVS का पूरा नाम Kendriya vidhyalaya संगठन है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है। इसमें कौन-कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं ये सब हम जानने वाले हैं। तो आप मैथ्स के teacher के लिए भी अप्लाई कर सकती हैं, साइंस के teacher के लिए भी अप्लाई कर सकती हैं, इंग्लिश और hindi के teacher के लिए भी अप्लाई कर सकती हैं, फिजिक्स, कंप्यूटर साइंस, आर्ट और भी कई सब्जेक्ट होते हैं जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके पास जिस सब्जेक्ट से रिलेटेड डिग्री हो, qualification हो, तो आप उसके हिसाब से अप्लाई कर सकते हो। तो KV में PGT, TGT, PRT के लिए कैसे अप्लाई करते हैं, क्या qualification होती है और साथ ही yoga teacher, music and dance teacher के बारे में भी हम जानेंगे। अगर आप pgt लेवल की पोस्ट पर जॉब करना चाहते हो तो आपके अंदर क्या योग्यताएं होनी चाहिए, आइए देखते हैं। सबसे पहले तो आप उस सब्जेक्ट को चूज करें जो आपका फेवरेट हो, जिस सब्जेक्ट से आप ट्वेल्थ करना चाहते हैं। तो आप ट्वेल्थ अच्छे मार्क्स से पास करें। जिस सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट हो आप उससे ही अपनी ग्रेजुएशन पूरी करें। ग्रेजुएशन में कम से कम 50% मार्क्स तो होने ही चाहिए, नहीं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद आपको पीजी की डिग्री लेनी होगी, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री। जिस सब्जेक्ट को आप एक teacher के रूप में पढ़ाना चाहते हो उसमें आपको पीजी की डिग्री विथ 50% मार्क्स के साथ लेनी होगी। जब आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप बीएड करें या फिर आप मान्यता प्राप्त किसी भी यूनिवर्सिटी से उसके इक्विवेलेंट कोई भी डिग्री ले सकते हैं।
और बीएड आप ग्रेजुएशन के चुने हुए सब्जेक्ट से भी कर सकते हैं। बीएड में भी आपके कम से कम 50 परसेंट मार्क्स तो होने ही चाहिए। फिर आपकी hindi और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपकी अच्छी कमांड होनी चाहिए। यानी कि अगर आप pgt लेवल के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री, पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री और साथ ही बीएड तो होना ही चाहिए। इसके बाद आ जाते हैं हम tgt लेवल पर, यानी कि अगर आप tgt लेवल के teacher बनना चाहते हैं, tgt यानी कि Trained graduate teacher, तो यहाँ आपके पास चार साल की इंटीग्रेटेड डिग्री होनी चाहिए विथ 50 परसेंट मार्क्स के साथ, वो भी regional college of education of NCERT से। या फिर अगर ये नहीं है तो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए 50 परसेंट मार्क्स के साथ। इसके अलावा कैंडिडेट के पास बीएड की डिग्री भी होना चाहिए, बिना बीएड आप अप्लाई कर ही नहीं सकते हैं। उसके बाद ctet पेपर सेकंड क्लियर होना चाहिए, यानी कि ctet भी होना चाहिए। बिना ctet के आप इस एग्ज़ाम में नहीं बैठ सकते हैं। यानी कि आपके पास बैचलर की डिग्री होनी चाहिए या एनसीईआरटी से रिलेटेड डिग्री होनी चाहिए और बीएड तो आपकी होनी ही चाहिए और ctet का पेपर सेकंड भी आपका क्लियर होना चाहिए, तभी आप tgt लेवल के एग्ज़ाम देने के लिए एलिजिबल होंगे। इसके अलावा आपको बेसिक कंप्यूटर की भी नॉलेज होनी चाहिए। अगर ये सब आपके पास है तो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं PRT की, यानी कि primary teacher के लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे और आपके पास क्या योग्यताएं होनी चाहिए। तो आप ट्वेल्थ होने चाहिए 50 परसेंट मार्क्स के साथ और साथ ही आपके पास दो साल का पास डीएलएड का डिप्लोमा होना चाहिए, यानी कि डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, इसका डिप्लोमा होना कंपलसरी है। या फिर आपके पास बीएलएड होना चाहिए चार साल का, जिसे bachelor of elementary of education भी कहते हैं। या फिर आप ग्रेजुएट हो और आपके पास बीएड हो और कैंडिडेट ने ctet का एग्ज़ाम यानी कि पेपर वन क्लियर कर रखा हो और आपको hindi और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में पढ़ाना आना चाहिए, यानी कि दोनों लैंग्वेज में आपकी कमांड होनी चाहिए और आपको थोड़ा बहुत कंप्यूटर का भी नॉलेज होना चाहिए। चलिए अब हम PGT, TGT, PRT लेवल का एग्ज़ाम देने के लिए आपकी जो एज होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए। तो pgt लेवल के लिए मैक्सिमम एज फोर्टी ईयर्स है और tgt लेवल के लिए मैक्सिमम एज थर्टी फाइव ईयर्स है और PRT लेवल के लिए मैक्सिमम एज थर्टी ईयर्स है। एज रिलैक्सेशन अगर मैं आपको बताऊं, जो candidate S C S T category से बिलोंग करते हैं उनको फाइव इयर्स तक का रिलैक्सेशन दिया गया है और ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनको थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन दिया गया है और वुमेन कैंडिडेट को टेन इयर्स का। वुमेन कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हो, सभी वुमेन्स के लिए टेन इयर्स का रिलैक्सेशन मिलेगा। तो ये वुमेन कैंडिडेट के लिए बहुत एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
चलिए अब हम इसकी सिलेक्शन प्रोसेस भी देख लेते हैं। तो आपका सिलेक्शन रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के बेस पर होता है। रिटन एग्जाम में मेरिट लिस्ट के आधार पर सिलेक्शन होता है, उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। यानी कि पहले रिटन एग्जाम होगा, उसमें आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, आपका कट ऑफ बनेगा, उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। चलिए अब इसका एग्जाम पैटर्न भी देख लेते हैं। आपसे किससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। इसमें आपसे जनरल इंग्लिश से टेन क्वेश्चन टेन मार्क्स के, general hindi ten question ten marks, GK and current affair से ten question ten marks, reasoning ability ten question ten marks के, कंप्यूटर से टेन क्वेश्चन टेन मार्क्स के, teaching पेडालॉजी यानी कि इसमें बच्चों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जो ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे ट्वेंटी मार्क्स की। उसके बाद आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि जिस सब्जेक्ट से आपने अप्लाई किया है उसी सब्जेक्ट में से एट्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे एट्टी मार्क्स की, यानी कि टोटल वन फिफ्टी मार्क्स का आपका एग्जाम होगा। इस एग्जाम में आपको वन फिफ्टी मिनट्स तक का टाइम दिया जाएगा और लास्ट आपका इंटरव्यू होगा जो कि सिक्सटी मार्क्स का रहेगा। इंटरव्यू में उन्हीं लोगों को बुलाया जाएगा जो कट ऑफ के अंदर आते हैं, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। चलिए अब हम सैलरी भी देख लेते हैं। pgt लेवल के teacher के लिए जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो forty seven thousand six hundred तक होती है। tgt लेवल की स्टार्टिंग सैलरी forty four thousand nine hundred तक होती है और PRT लेवल की जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड तक होती है। बाकी एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग भी आपकी सैलरी बढ़ जाती है और सिटी के हिसाब से सैलरी थोड़ी कम ज़्यादा हो सकती है। यदि आप yoga teacher के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए या उसके इक्विवेलेंट कोई भी डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास योगा की डिग्री या डिप्लोमा, वो भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। उसके बाद hindi और इंग्लिश में तो आपकी कमांड होनी ही चाहिए। और अगर आप म्यूज़िक या डांस के teacher बनना चाहते हैं तो आपके पास ट्वेल्थ होनी चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और आपके पास म्यूज़िक और डांस की डिग्री भी होनी चाहिए, वो भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। hindi और इंग्लिश लैंग्वेज पर भी आपकी कमांड होनी चाहिए। दोस्तों, योगा और म्यूज़िक और डांस के teacher, इस फील्ड के teacher बहुत रेयरली मिलते हैं, तो यहाँ आपके सिलेक्शन के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। अगर आपके पास योगा, म्यूज़िक या डांस से रिलेटेड डिग्री है तो आप बिल्कुल KV में अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ कि ctet क्या होता है और ये क्यों ज़रूरी है। ctet का पूरा नाम होता है सेंट्रल teacher एलिजिबिलिटी टेस्ट, जिसको ऑर्गेनाइज किया गया है Central Board of Secondary Education New Delhi ने। इस एग्ज़ाम का मुख्य उद्देश्य ये है कि teaching की एबिलिटी को परखना, यानी कि आपके अंदर teacher बनने की योग्यता है या नहीं।
तो इस योग्यता को इस एग्ज़ाम के द्वारा परखा जाता है। तो ctet में दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर सेकंड। पेपर वन जो क्लास फ़र्स्ट टू फिफ्थ तक के teacher बनने के लिए होता है और paper second class six to eighth तक के teacher बनने के लिए होता है। यदि आप पेपर वन और पेपर सेकंड दोनों को क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप दोनों ही कर सकते हैं। यदि आप पेपर वन या पेपर सेकंड में से कोई एक एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। आपको जिस लेवल का teacher बनना है आप उसके हिसाब से पेपर क्वालिफाई कर सकते हैं। ये एग्ज़ाम 150 मार्क्स का होता है और इस एग्ज़ाम में आपको 60 परसेंट मार्क्स लाने होते हैं, यानी कि 150 में से 90 मार्क्स आपको लाने होंगे, तभी आप ctet क्वालिफाई कहलाएँगे। ctet के लिए आप कब अप्लाई कर सकते हैं? तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.ctet.nic.in पर जाकर देख सकते हैं। अगर कोई इंफॉर्मेशन हमें मिलती है तो हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे और अगर KVS का कोई नोटिफिकेशन आता है तो उसके बारे में भी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। वैसे जनवरी के आसपास KVS का नोटिफिकेशन आ सकता है और इसका एग्ज़ाम मार्च में हो सकता है। बाकी आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.kvsangathan.nic.in इस वेबसाइट पर भी जाकर देख सकते हैं। ctet और KVS की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बाकी आप हमें एफबी और इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिससे किसी भी एग्ज़ाम के बारे में अगर नोटिफिकेशन आता है तो आप हमसे वहां पर डिस्कस कर सकें। आप हमारी वेबसाइट पर जाकर भी विजिट कर सकते हैं www.careeraplus.in। यहाँ पर भी आपको कई सारे exam plan मिल जाएंगे या जॉब के लिए अगर ट्राई कर रहे हैं तो आप अपने रिज्यूम और भी बेहतर तरीके से बना सकते हैं। हमारी वेबसाइट पर कई टाइप के सैंपल अवेलेबल हैं, आप जाकर देख सकते हैं। जो प्लान आप लेना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं। तो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अगर इस वीडियो को लेकर कोई डाउट है तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कोई KV के बारे में जानना चाहता है या जिसको नहीं पता कि KV में teacher कैसे बनते हैं तो आप उसके साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी करिए। सबसे अच्छी बात यह है कि KV में एज का क्राइटेरिया बहुत ही अच्छा है, खासकर फीमेल्स के लिए। आप एग्ज़ाम देते रहिए, एक्सपीरियंस गेन करिए, नॉलेज गेन करिए, क्योंकि आप जितनी बार एग्ज़ाम देंगे उतना ही ज़्यादा एक्सपीरियंस और नॉलेज आपको मिलेगा। अगर आप में teacher बनने की योग्यता है, qualification है, तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। तो अपनी तैयारी करते रहिए, एग्ज़ाम आज नहीं तो कल ज़रूर होगा। And finally thanks for watching.